हालो फ्रेंड्स आज रियल नंबर के कुछ और कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमर यह फोर है इसमें यह कहा जाता है कि यूज एकलिट डिविजन लेमा तो शो दाट दा स्क्वेर अफ एनी पोजिटिटिव इंटिजर्स इज इज इधर आफ दा फॉर्म 3M और 3M प्लस वान फॉर सम इंटिजर्स एम पहले दोस्तों इसको हम तोड़ करके अलग-अलग बाइपार्ट इसको हम समझते कि एक्चुली कोश्चन है क्या क्या कोश्चन कहता है उसके बाद मुझे पूरा विश्वास है कि आप इससे बहुत अच्छी तरह समझ पाएंग तो सबस आप स्क्वेर करते हैं तो वह क्या कहता है कि वह या तो थ्री एम के फॉर्म में आएगा या थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में आएगा दोस्तों तो हम कुछ चेक करते हैं माल लिजे कि हम कोई भी पॉजिटिव तीन चार पॉजिटिव नंबर से ले लेते हैं माल लिजे क यह क्या यह हो, स्क्राइब की स्क्राइब के स्क्राइब यह रिन है। फॉजितिटिव में नुए भी है , आप गुण कुछ हमें का स्क्षत हैं। ह्ल świe स्कॉर्म मां हनच हवं लिए। यह mix इप्टीफ करना, यह क्यों में मांच क्यों। that means 3 से इसको डिवाइड करेंगे तो 3 8 जा 24 1 बच गया तो इसका मतलब इसको लिख सकता हूं मैं 3 into 8 plus 1 right that means m की value कितनी हो गई ये m है 3m plus 1 right इस form में आ गया अगर हम 6 की बात करें तो 6 का square कितना होगा दोस्तों 36 36 तो कितना होगा 3 अगर 36 को हम डिवाइड करतें डिरेक्ट 12 हो जाता है 3 36 3 1 जा 3 6 3 2 जा 6 0 तो इसको हम क्या लिख सकते 3 into 12 plus 0 that means 3 into 12 ये 12 क्या है? m है ठीक है? ये 3m के form में आ गया और ये 3m plus 1 के form में आ गया अब हमने एक लिए है 10 10 ठीक है? एक 7 भी ले ले लेते हैं दोस्तों अगर 7 का square करें तो क्या होगा? 49 49 को हम क्या लिख सकते है? 3 के table में 16 3 जा 48 1 remainder बच जाता है that means 3 into 16 plus 1 यहां पर m की value कितनी है? 16 that means ये भी आ गया 3m plus 1 के form में अब 10 लिया था 10 भी ले ले लेते है 10 का square कितना होगा? 100 तो 3 के table में हम देखेंगे 33 3 जा 99 होता है that means 1 remainder बच जाएगा तो 3 into 33 plus 1 that means m की value होगी 3 right? तो हमने क्या देखा कि कोई भी positive number आप लेंगे अगर उसका square करेंगे तो या तो 3m के form में होगा या 3m plus 1 के ही form में होगा यहां पर हम देखेंगे कि M की value जो है vary कर रहा है M की value यहां पर कुछ और है यहां पर कुछ और है क्यों कुछ और का जाता है क्योंकि कहा जाता है कि for some integer M M integer जो है M की value कुछ भी हो सकती है M integer है यह कहा गया कि integer है लेकि M की value कुछ भी हो सकती है अब हम इसको अपने question में चलते हैं यह तो क्या question कहता है उसकी भी हमने बात किया अब हम question को solve करते हैं Let A be any positive number Any positive integers and B equals to 3 और B को हमने क्या क्या दिया 3 क्या दिया तो by using Eclipse division lemma ठीक है क्या होगा A equals to 3 B की value 3 है और यह Q plus R right where Q and R are some integers right such that such that दिखे है रमेंडर R की value क्या होंगी हमेशा हमने देखा है लास्ट फर्स वीडियो में भी हमने बताया था कि रिमेंडर हमेशा डिवाइजर से छोटी ही होंगी ठीक है डिवाइजर के एकवल कभी भी नहीं हो सकते एक एक जामपल ले लेते हैं अगर 3 से 5 को अगर हम डिवाइड करें कि 3 1 जा 3 2 रिमेंडर बचे है अगर यह 6 हो जाता तो क्या होगा तब रिमेंडर 3 नहीं आएगा तब 3 के टेवल में 1 के वज़ाए 3 2 जा 6 तो 3 2 जा 6 तब रिमेंडर 0 बच जाएगा ठीक है तो इसका मतलब यह है कि रिमेंडर कभी भी डिवाइजर के एकवल नहीं होगा डिवाइजर से वो छोटी वै कि यहां पर डिवाइजर क्या है थिरी है तो आर की वैल जो रिमेंडर है आर की वैलू 0 भी हो सकती है 0 से बड़ी हो सकती है और चोटी किसी होंगी अब हम देखेंगे कि जब आर की वैलू 0 होंगी वन होंगी तो क्या होगा तो वेन आर इक्वास टू 0 जब आर जीरो हो गया तो ए क्या होगा तो ए इक्वास टू 3Q प्लस 0 लिखने की ज़रोत नहीं है लेकिन अब क्या कहा गया कि क्या होगा तो क्या होगा तो क्या होगा एक्वास टू 9 Q स्कूर इसको लिख सकते हैं 3 3 Q का स्कूर राइट इक्वास टू 3 इंटू इसको दोस्तों हम कह सकते हैं M basically 3 Q स्कूर को हमने क्या कह दिया M कह दिया क्यों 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 कि यहां पर कहा जाता है कि M is Sum Integer तो इसकी वैल्यू हमने M कह दिया वेर वेर M इक्वस टू 3 QS का है M की वैल्यू कुछ भी हो सकती है सिर्फ एक कंडिशन क्या कहता है कि वो इंटीजर हुई होनी थी है तो Q की वैल्यू कुछ भी आप डालेंगे माइनस डाले, प्लस डाले या कुछ भी डाले और 3 से मल्टीप्लाई करने के बाद वो इंटीजर ही होंगी इसका मतलब यह सैटिस्फाइ कर रहा है कि M is a integer तो यह क्या फॉर्म में हो गया 3 M के फॉर्म में हो गया जब R की वैल्यू जीरो थी तो ठीक है अब हम देखते हैं कि R की वैल्यू 1 है जब वेन R इक्वस टू 1 ठीक है तो A इक्वस टू क्या होगा 3 Q प्लस R की वैल्यू है 1 अब हमें क्या फिर से निकालना है A स्क्वेर तो A स्क्वेर इम बोच साइट कर देते हैं तो क्या होगा A स्क्वेर इक्वस टू 3 Q प्लस 1 का होल स्क्वेर अब यह A प्लस B का होल स्क्वेर है A प्लस B के होल स्क्वेर पे इसको ब्रेक करते हैं तो क्या होगा 9 Q स्क्वेर प्लस 2 इंटू 3 Q इंटू 1 प्लस 1 का स्क्वेर राइट 9 Q स्क्वेर 3 to just 6 q plus 1 अब देखिए हमें तो 3 q तो चाहिए चाहिए तो 3 q इसी दोनों में से common आप आ रहा है तो हम इसमें से 3 q 3 common ले लेते हैं 3 q square plus 2 q इसमें से कुछ नहीं common आएगा इसको हमने 1 कह दिया अब देखिए इसको हमने क्या कह दिया m कह दिया 3 m plus 1 where where 3 q square plus 2 q equals to m right देखिए कुछ student confuse हो जाते कि m की value तो हमने 3 q square कहा और m की value यहाँ पर 3 q plus 2 q कहा देखिए m के बारे में यह कहा गया कि इनृजियर हो सकते है कुछ भी हो सकती है value तो m की यहां पर कुछ और value हो सकती है 3 q s-quer यहां पर कुछ और value हो सकती है ठीक है लेकिन दोनों जग़ m कहा है वह integer है तो यह value भी integer है और 3 q s-quer नीचन है इसलिए हमने इस को भी M के जगह पे replace कर दिया और यहां पे भी हमने M के जगह पे replace कर दिया इसलिए इसमें confuse होने की जुरत नहीं है हमने जो पहले एक real time example हमने लेकर देखा था जो 6, 7 और 10 होगर लिया था तो उसमें भी हमने देखा कि M की value अलग लग थी तो यह 1 के लिए हमारे पास आ गया अब हम जब R की value हम 2 put करते हैं तो देखते हैं क्या होता है when R equals to 2 तो A की value कितनी होगी 3Q plus 2 3Q plus 2 अब squaring फिर से करते हैं तो A square equals to 9Q square plus 2AB 2 into 3 2 into 3Q into 2 plus 2 का square 9Q square 3 to 6 to 12Q plus 4 ठीक है 4 को मैं क्या लिख सकता हूँ दोस्तों 3 plus 1 लिख सकता हूँ 3 plus 1 इससे क्या फायदा होगा कि सब में से 3 common आ जाएगा आमरे पास 3 common आ गया तो यह क्या होगा 3 Q square plus 4 Q plus 1 और यह plus 1 remainder बच गया और इसको फिर हम कह सकता है M 3 M plus 1 राइट वेर M equals to 3 Q square plus 1 तो देखे हमने क्या देखा कि जो हमने positive integer अ लिया था उसकी value हर case में चाहे रिमेंडर 0 हो 1 हो या 2 हो हर case में वो 3 M या 3 M plus 1 के form में आ रहा है ठीक है तो यही प्रूब करना था